मेरे प्यारे बच्चों, मेरे भोले बच्चों, कैसे करते हैं हम पॉइंट को place in the Cartesian plane, तुमको आज सिखाएं, तुमको आज समझाएं। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे भोले बच्चों। So hello students, welcome to your own channel GeniusClasses anirudh। और आज हम कराने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर, बहुत ही मज़ेदार chapter of CBSE class 9th coordinate geometry. So मेरे प्यारे बच्चों, ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तो हम बेसिक बेसिक करने वाले हैं क्योंकि नाइन्थ में कुछ ज़्यादा वास्ट है नहीं इस पर। तो जैसे ही आप इसको नाइन्थ में बहुत अच्छे से सीखेंगे तो आपके फ्यूचर में बहुत मदद करने वाला है, अगर आपने गलती से मैथ्स ले ली तो। ठीक है भाई, <laughs> तो स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर coordinate geometry. तो देखो, ये मैंने एक कार्टेशियन प्लेन बना रखा है, ठीक है। इसको समझने के लिए बहुत ही छोटे लेवल से चलते हैं, ठीक है। हमने क्या है, इंटीजर्स पढ़े थे, हमने एट्थ में ना इंटीजर्स पढ़े थे, याद है, सेवन्थ में इंटीजर्स पढ़े थे। तो जैसे कि एक नंबर लाइन मान के चलो, एक नंबर लाइन है और ये वाला जो पॉइंट है इसको मैं जीरो ले लेता हूँ, मान के चलो, ठीक है। तो अगर मैं यहां से राइट चलता हूं नंबर लाइन में तो पॉजिटिव होता है, जैसे कि 1 2 3 4 5 एंड सो ऑन। ये तीर मारा हुआ ना, ये तीर देखो, चलाओ ना नैनो से बाण रे। तो ये जो तीर इसने मारा हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये इन्फिनिटी तक जा रहा है भाई, इन्फिनिटी तक जा रहा है, ठीक है। अब यहीं से अगर नंबर लाइन के मैं लेफ्ट में चलूं तो ये हो जाएगा जी मेरे पे negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5 and so on, negative infinity तक, ठीक है भाई। यहां तक तो हमने सीख लिया जी, ठीक है सर, ये तो नंबर लाइन वाला आपने सिखा दिया बहुत अच्छे से। तो सर अब ये ऊपर और नीचे का क्या खेल है, ठीक है भाई। तो अब हमने बचपन में देखा था इंटीजर में, जैसे कि हम क्या करते थे कि यहां से ये, जैसे ये ग्राउंड है, ठीक है, ये मान के चलो ये ग्राउंड है, और ग्राउंड के अगर मैं ऊपर जा रहा हूं तो पॉजिटिव होता था, और ग्राउंड के अगर मैं नीचे जा रहा हूं, अंदर अंदर जा रहा हूं बेसमेंट में, तो ये नेगेटिव होता था। तो वही वाला कॉन्सेप्ट लेके हमें इस पे चलना है, ठीक है भाई। तो ये हो जाएगा, अगर मैं ऊपर चलता हूं तो ये हो जाएगा positive 1, positive 2, positive 3, positive 4, positive 5 and so on चलता है इन्फिनिटी तक। अब अगर मैं नीचे चल रहा हूं तो ये हो जाएगा negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5 and so on, ठीक है। तो यहां तक क्लियर हुआ, ठीक है भाई। अच्छा सो बच्चों देखो, ये वाली जो लाइन है, ये जो लेटी हुई लाइन है, ठीक है भाई, इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन। और ये हमेशा क्या होगी मेरी, ये जो लेटी हुई लाइन है इसको बोला जाता है एक्स एक्सिस। क्या बोलेंगे भाई इसको, एक्स एक्सिस, ठीक है भाई। अब अगर मैं इधर लेफ्ट में चलता हूं, ये तो मेरा राइट में था, अगर मैं लेफ्ट में चल रहा हूं तो इसको बोलेंगे नेगेटिव एक्स एक्सिस, क्या बोला मेरे प्यारे बच्चों मैंने? नेगेटिव एक्स एक्सिस। अगर मैं ऊपर जाता हूं तो इसको बोलते हैं वाई एक्सिस, ठीक है भाई, वाई एक्सिस है। और अगर मैं ऊपर से यहां नीचे जाता हूं तो ये नीचे वाली लाइन को बोलेंगे नेगेटिव वाई एक्सिस। यहां तक क्लियर है मेरे प्यारे बच्चों? बहुत बढ़िया, सिंपल सा चीज है, ठीक है। अगर मैं यहां से यहां तक चलता हूं, अगर मैं यहां से मान के चलो, अगर मैं बोलता हूं कि ये वाली लाइन, इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है एक्स एक्सिस वाली जो लाइन होती है उसको बोला जाता है एब्सिसा, ठीक है। और वाई एक्सिस वाली लाइन को बोला जाता है ऑर्डिनेट, ठीक है भाई। तो एक्स एक्सिस वाली को बोला जाएगा एब्सिसा, मैं यहां पे लिख लेता हूं, ठीक है। और वाई एक्सिस वाले को बोला जाता है ऑर्डिनेट, ठीक है। जो वाई एक्सिस वाली लाइन होगी उसको हमेशा क्या बोला जाता है? ऑर्डिनेट। और एक्स एक्सिस वाली लाइन को बोला जाता है क्या? एब्सिसा। तो यहां तक मेरे ख्याल से बहुत इजी है, ठीक है। अभी हम इस पे धीरे धीरे करके, अ, प्रोसीड करेंगे, क्या होता है क्या नहीं होता, ठीक है भाई। अच्छा, अगर मैं एक coordinate ज्योमेट्री की बात करता हूं ना, coordinate ज्योमेट्री की मैंने बात करी है ना अगर आपसे, तो भाई हमेशा एक चीज याद रखो कि ये जो एक्स और वाई कोऑर्डिनेट होते हैं ना, ये हमेशा जोड़ों में होते हैं। क्या बोला मैंने? हंस के जोड़े देखे तुमने कभी? है भाई, स्कूलों में भी देखे होंगे, पार्क में भी देखे होंगे। तो भाई ये भी एक हंस के जोड़े ही हैं हमारे तरह, तो हमारे और तुम्हारे तरह। तो भाई अगर मैं बोलूं एक्स कॉमा वाई, तो ये हमेशा क्या रहते हैं? जोड़ों में रहते हैं, ठीक है भाई। अगर मैं बोलूं एक पॉइंट ले लिया मैंने यहाँ पे, मान के चलो ये मैंने एक पॉइंट लिया, ये मैंने पॉइंट लिया, तो सबसे पहले जो भी आगे रहने वाला है ना, जो फ्रंट पे रहेगा वो हमेशा एक्स कोऑर्डिनेट का रहता है, पीछे वाला हमेशा वाई कोऑर्डिनेट का रहता है। क्लियर है? तो अगर मैंने यहाँ पे पॉइंट कहीं अलॉट किया और मैं यहां से सबसे पहले मैं एक्स एक्सिस पे देखूंगा, तो ये देखो तीन, तो सबसे पहले देखो हमें एक्स एक्सिस को देखना है, तो मेरा एक्स क्या हो गया तीन कॉमा, और वाई क्या हो गया देखो वाई भी मेरा तीन। तो हमेशा याद रखना अगर कोई भी एक नंबर आपको गिवन है, ठीक है भाई, जैसे कि थ्री कॉमा टू, तो ये जो थ्री है ना, ये थ्री क्या डिनोट करता है? ये थ्री डिनोट करता है भाई एक्स एक्सिस को, और ये सेकंड ये क्या डिनोट करता है? ये डिनोट करता है भाई वाई एक्सिस को। क्लियर है कि नहीं है भाई? तो ये हमेशा ना जोड़ों में होने वाले हैं, ऐसे कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, हमेशा क्या होता है जोड़ों में रहते हैं, ठीक है। आगे हमेशा एक्स एक्सिस रहेगा, पीछे हमेशा वाई एक्सिस रहेगा। तो यहां तक मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं है आप लोगों को, ठीक है भाई। तो कोऑर्डिनेट चैप्टर बहुत ही ईजी है, इससे ईजी चैप्टर है ही नहीं कोई, ठीक है। अभी हम क्या करते हैं, प्लॉट करते हैं, ठीक है, उसके बाद सीखेंगे क्या क्या होता है क्या नहीं होता, वो अभी हम देखते हैं।
सो बच्चों अब हम करते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, ठीक है। तो ये हमें पता है कि ये कार्टेशियन प्लेन है, ठीक है भाई। अच्छा यहाँ पे देखो ये वाला पॉइंट, ये वाला पार्ट देखो, ये वाला हमारा पॉजिटिव पार्ट है, ठीक है। तो ये मेरा एक्स एक्सिस है और मैंने आपको बताया था कब जब भी coordinate geometry में हम चलते हैं ना, कार्टेशियन प्लेन में चलते हैं, तो सबसे पहला वाला क्या होता है भाई, मैंने बोला था ना जोड़ों में रहते हैं, पहला एक्स दूसरा वाला हमेशा वाई। तो पहले अगर मैं एक्स को लेता हूँ तो दूसरे वाले वाई को लूंगा। तो यहाँ पे ये जो पहला ये वाला जो पार्ट होता है राइट में फर्स्ट, इसको बोलते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसको बोला जाता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, ठीक है भाई। ऐसे ही अगर मैं यहां से फिर इधर चलूं, इसको बोला जाता है सेकंड क्वाड्रेंट। फिर वहां ऊपर से थोड़ा नीचे चलूं तो इसको बोला जाता है थर्ड क्वाड्रेंट, और यहां से फिर इधर जंप कर जाऊं तो इसको बोला जाता है फोर्थ क्वाड्रेंट। क्लियर है कि नहीं है भाई? अच्छा जी, जो फर्स्ट क्वाड्रेंट होने वाला है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे देखो एक्स भी पॉजिटिव होता है और वाई भी पॉजिटिव होता है। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट दोनों पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। अब ऐसे ही यहां से अगर मैं कूद के इधर चल जाता हूं सेकंड क्वाड्रेंट में, तो सेकंड क्वाड्रेंट में देखो मैंने आपको बोला था जोड़ों में होते हैं एक्स कॉमा वाई, तो सबसे पहले यहां पे देखो एक्स क्या है, एक्स है मेरा नेगेटिव, तो ये हो जाएगा नेगेटिव कॉमा वाई क्या है मेरा पॉजिटिव। तो सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स नेगेटिव रहता है, वाई पॉजिटिव रहता है, सिंपल है भाई। अब नीचे कूद के हम नीचे चल जाते हैं भाई, है ना, कबीर सिंह की तरह। तो अगर हम कूद के नीचे आ गए तो अब यहां पे देखो x क्या है नेगेटिव और y क्या है, y भी नेगेटिव है भाई। तो यहां पे थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों ही नेगेटिव रहते हैं, क्लियर। अब आते हैं हम फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ क्वाड्रेंट में जब मैं जाऊंगा तो यहां पे देखो फोर्थ क्वाड्रेंट ये वाला पार्ट है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में x है मेरा पॉजिटिव और y है मेरा नेगेटिव। सो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या हो जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव। क्लियर है कि नहीं? अब यहां पे इसमें एक क्वेश्चन करते हैं मजेदार करके, ठीक है। अगर मैं आपको मान के चलो ऐसी रैंडमली एक क्वेश्चन दे देता हूं और मैं आपको बोलता हूं कि बता थ्री कॉमा वन ये कौन से क्वाड्रेंट में है बेटा, तो हम क्या बोलेंगे, देखो बेटा थ्री और वन ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों ही पॉजिटिव है भाई, क्लियर है ना। देखो आप लोगों को ना यहाँ पे जब मैं इंट्रोडक्शन देता हूँ ना तो मैं सोचता हूँ या फिर मैं चाहता हूँ कि यार आपको ना ये ड्रामा करने की जरूरत ना हो। बहुत बच्चे ना इसको नेगेटिव पॉजिटिव रट देते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये रटने की जरूरत ही नहीं है भाई। यहाँ पे देखो ना एक्स तीन वाई एक, तो भाई पहले, पहले क्वाड्रेंट में इस पर रटने की जरूरत ही नहीं है, दोनों पॉजिटिव, सिंपल है ना। चलो एक और क्वेश्चन लेते हैं। मान के चलो अगर मैं बोलता हूँ माइनस थ्री कॉमा टू है, क्या बोला मैंने, माइनस थ्री कॉमा टू। तो देखो पहला वाला बोला था ना जोड़ों में रहेंगे, एक्स ऊपर वाई इसके बाद, तो भाई नेगेटिव थ्री है यहाँ पे और पॉजिटिव टू है यहाँ पे, इसका मतलब जो क्वाड्रेंट है वो सेकंड क्वाड्रेंट है। तो देखो negative positive negative positive. So मेरे ख्याल से यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। अच्छा एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, ऐसा ना जब तक मजा नहीं आया तब तक मजा थोड़ी ना है सर, है भाई, जान नहीं दूंगा तुम लोगों को। अगर मैं बोलूं थ्री कॉमा जीरो, अगर मैं बोल दूं थ्री कॉमा जीरो, ये कौन से क्वाड्रेंट में भाई, ये कौन से क्वाड्रेंट में है? अब यहां पे ना दिक्कत हो जाएगी बहुत बच्चों को, अभी मैं इसको प्लॉट भी करना सिखाऊंगा आपको। अब थ्री कॉमा जीरो देखो, एक्स एक्सिस में थ्री है, वाई एक्सिस में जीरो है, ठीक है। तो एक्स एक्सिस में यहाँ पे थ्री है और वाई तो है ही नहीं, तो ये वाला जो पॉइंट है ना ये इस जगह पे होने वाला है। देखो इस जगह पे ये वाला पॉइंट है ना जो मैंने डार्क कर दिया, तो ये क्या होगा, इस पहले क्वाड्रेंट में ही आएगा, ठीक है भाई, यहां तक क्लियर है। अच्छा अब अगर मैं आपको एक बात बोलूं, अब मैं आपको एक बात बोलूं कि यहां पे ना मैं आपको बोलता हूं कि भाई फोर कॉमा माइनस वन कौन से क्वाड्रेंट में है, तो अब आपको इसको कमेंट सेक्शन में बताना कि फोर कॉमा माइनस वन कौन से क्वाड्रेंट में है। नेक्स्ट करते हैं हम लोग। सो बच्चों अब हम करने वाले हैं how to how to plot a point in a Cartesian plane. सबसे इजी, सबसे नकली, सबसे मजेदार, ठीक है। तो कैसे प्लॉट कर सकते हैं, मैंने आपको बताया था, हमेशा याद रखना भाई कार्टेशियन प्लेन में ना ये जोड़ों में होते हैं भाई, जोड़ों में होते हैं। तो पहला वाला ना हमेशा एक्स एक्सिस रहता है, दूसरा वाला हमेशा वाई रहता है, ये जोड़ों में रहने वाले भाई, ठीक है भाई। तो मान के चलो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है एक्स और तुम हो वाई, वुमेन एम्पावरमेंट हम करेंगे तो लड़कियों को हम आगे रख लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो लड़की मान के चलो तुम्हारी गर्लफ्रेंड जो है वो एक्स में है, तुम वाई पे हो, ठीक है भाई। तो हमेशा ये जोड़ों में रहने वाले हैं, ठीक है भाई। तो एक्स एक्सिस में कभी भी अगर पॉइंट आपको प्लॉट करना है तो हमेशा याद रखो, मान के चलो मैं ना थ्री कॉमा वन को प्लॉट करता हूँ, थ्री कॉमा वन को, तो थ्री हमेशा एक्स एक्सिस पे रहने वाला है, पॉजिटिव थ्री यहाँ पे देखो, तो यहाँ से मैं क्या डन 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 यहाँ पे, ठीक है भाई। तो यहाँ तक गया। अब भाई ये चलेगा ऊपर, और कितना ऊपर चलेगा, वन तक चलेगा। देखो तो ये यहाँ से सिर्फ ऐसे डॉटेड लाइन से वन तक बनाओ और इस वन को ऐसे एक्सटेंड कर दो यहाँ पे, तो ये वाला जो पॉइंट होगा मेरे प्यारे बच्चों ये हो जाएगा थ्री कॉमा वन। देखो कितना नकली है यार ये, मतलब इससे नकली कुछ भी नहीं है भाई, सबसे इजी टॉपिक है ये, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन ले लेता हूँ, मान के चलो अगर मैं लिख दूं minus three comma three, minus three comma three कहाँ पे प्लॉट होगा, तो देखो नेगेटिव तीन, तो नेगेटिव तीन एक दो तीन और पॉजिटिव तीन, पॉजिटिव तीन यहाँ पे ऊपर, तो मैं इसको यहाँ से dot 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 और यहाँ से भी dot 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 dot, तो ये वाला जो पॉइंट है भाई ये हो जाएगा मेरा माइनस थ्री कॉमा थ्री।
कितना इजी है, जोड़ों में बनाने भाई, कोई दिक्कत ही नहीं है भाई इस पर। चलो एक दो और कर लेते हैं ना भाई। चलो भाई, अच्छा जी, अगर मैं आपको बोलूं थ्री कॉमा जीरो को ना प्लॉट करो, क्या बोला मैंने, थ्री कॉमा जीरो। अब यहाँ पे ना बच्चे बहुत दिक्कत हो जाती है, बच्चों को सरदर्द हो जाता है, सर ये है क्या ड्रामा। भाई एक बात सुनो, ये मेरा ओरिजिन है, ठीक है, ये वाला जो पॉइंट है ये ओरिजिन है, कार्टेशियन प्लेन में है, तो ये क्या है हमारा पॉइंट जीरो कॉमा जीरो है, ठीक है, यहाँ पे एक्स भी जीरो है, वाई भी जीरो है, ठीक है भाई। अब अगर मैं थ्री कॉमा जीरो बोलूँ तो यहाँ से देख एक्स क्या है मेरे पे, एक्स मेरे पे है तीन, वाई मेरे पे है जीरो, तो वाई तो इस पॉइंट पे अगर देखो यहाँ से अगर मैं चलूँ तो एक्स तो मेरे पे तीन है, वाई जीरो है ना, तो मैं ये वाला जो मेरा पॉइंट है ये हो जाएगा थ्री कॉमा जीरो। क्लियर है कि नहीं? अगर मैं बोलता माइनस थ्री कॉमा जीरो करके दिखा भाई, क्या बोला मैंने, माइनस थ्री कॉमा जीरो करके दिखा प्लॉट करके, तो माइनस थ्री देखो, माइनस थ्री एक्स एक्सिस पे, तो एक दो तीन, और जीरो तो है ही नहीं ना, जीरो तो है ही नहीं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वाला पॉइंट जो हो जाएगा मेरा, ये वाला पॉइंट ये हो जाएगा माइनस थ्री कॉमा जीरो। अगर मैं बोल के चलता हूँ कि जीरो कॉमा माइनस टू बताओ भाई, तो माइनस टू देखो वाई पे है, ये तुम हो, गर्लफ्रेंड जीरो है, ठीक है भाई, तो x zero y minus two, तो देखो एक्स तो है ही नहीं यहाँ पे, सिर्फ वाई है, वाई नेगेटिव टू है, तो यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट होगा ये हो जाएगा मेरा क्या, जीरो कॉमा माइनस टू। क्लियर है कि नहीं? सिंपल, एक दो और करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे हम। तो मैं करता हूँ minus two comma minus three, तो minus two comma minus three देखो माइनस टू ये है, माइनस थ्री ये है, तो मैं यहाँ से इससे नीचे गया, डट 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 डट, यहाँ से भी गया, और ये वाला जो पॉइंट है ये हो जाएगा मेरे पे minus two comma minus three. Okay, so I hope आपको बहुत मज़ा आया होगा इस चैप्टर में, ठीक है। तो जो हमारा चैप्टर था हमारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, देखो कितना इजी चैप्टर है ये, और काफ़ी मज़ा आया होगा आपको इसको करने में। तो आई होप आप इस चैप्टर से सेटिस्फाई होंगे। जो अभी नए बच्चे हैं और अभी अभी हमें देख रहे हैं CBSE में, CBSE क्लासेस में अभी हमें देख रहे हैं, सो प्लीज़ हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, और ऐसे ही प्यार बनाए रखें। Stay safe, stay covid free, love you.